आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप गूगल Chrome से कोई एप्लीकेशन या फिर किसी एप्लीकेशन का एपीके या फिर कोई वीडियो या फिर कुछ भी डाउनलोड कर रहे हैं तो आपको गूगल Chrome में आ रही है Download Pending problem. देख सकते हैं पेंडिंग शो होता है और यहाँ पर ये डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहले गूगल Chrome से बाहर आइए। अब यहाँ पर मैं आपको तीन से चार ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जो कि अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी और आपको गूगल Chrome में Download Pending problem नहीं आएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे स्क्रॉल करके ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशंस यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर गूगल Chrome। गूगल Chrome पे क्लिक करिए। गूगल Chrome पे क्लिक करके नीचे फोर्स स्टॉप पे क्लिक करिए, ओके करिए। उसके बाद स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर डेटा पे क्लिक करिए। आपको मिलेगा एक ऑप्शन मैनेज स्पेस, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पर आपको मिलेगा क्लियर ऑल डेटा, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद ओके करिए और यहाँ से क्लियर डेटा करने के बाद बैक आइए, रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज पे क्लिक करिए। अगर आपके ये ऑप्शन चालू नहीं है तो इन ऑप्शंस को सेलेक्ट करके ओके करिए। उसके बाद यहाँ से आप बाहर आ सकते हैं। अब अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करिए, ऊपर सर्च पे क्लिक करिए और सर्च करिए Chrome, और Chrome सर्च करके यहाँ पर आपको मिलेगा गूगल Chrome। अगर अपडेट आया है तो यहाँ पर गूगल Chrome को अपडेट करिए और यहाँ पर कुछ ही सेकंड्स में गूगल Chrome अपडेट हो जाएगा। इसे अपडेट करने के बाद अब यहाँ पर अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए, यानी कि अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। और उसके बाद यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं फिर से डाउनलोडिंग स्टार्ट करके, तो यहाँ से हम फिर से चालू कर लेंगे। Chrome को ओपन करके अब एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करके यस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर फिर से चेक करिए, आपको Downloading Pending problem नहीं आएगी। जैसा कि देख सकते हैं अब यहाँ पर Downloading Pending problem नहीं आ रही है। तो इस टाइप से अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।